अब हम देखते हैं कि Machine Learning की तो समझ आ गई, अब इसकी टाइप्स कितनी हैं और वो टाइप्स क्यों इंपॉर्टेंट है। और टाइप्स के साथ एक छोटी सी हम वो जैसे बच्चों को बताते होते हैं ना कि बेटा ये देखो टू वन ज़ार, वो कहता है टू, फिर आप कहते हैं टू फाइव ज़ार, उसको याद होता है टू टू ज़ार फोर, तो आप डायरेक्टिव फाइव पे पूछ लेते हैं। तो इस तरीके से हम मशीन को पहले सिखाते हैं, फिर उससे पूछते हैं, वही काम हम करने वाले हैं। एंड मेरी रिकमेंडेशन है आप लोगों को, जो सीखें कोशिश करें दूसरों को बताएं, ताकि आपका जो नॉलेज है वो डिस्पर्स भी हो, आगे एक्सपेंड भी हो, और जब आप किसी को बताते हैं बिलीव मी आपके अपने कॉन्सेप्ट्स पक्के हो जाते हैं। तो Machine Learning की ना चार टाइप्स हैं जो इस वक्त नॉन Machine Learning की टाइप्स हैं, ठीक है। इसके अलावा बाकी भी आ रही हैं जो इसी के अंदर समाती हैं। सबसे पहले टाइप है Supervised Machine Learning, ठीक है। Supervised Machine Learning क्या है कि आप मशीन जो है वो काम करती है अंडर सुपरविजन, जैसे सर पे कोई खड़ा हो, ठीक है, और वो बेसिकली डेटा के अंदर ही आप किसी को Supervised बना देते हैं, सुपरवाइजर बना देते हैं, राइट। सो ये है Supervised Learning. इसमें एक टीचर टीच करता है to machine, then machine can predict and then we have outcomes, ठीक है। So this is called supervised machine learning. Second one is जो इसका टोटली उल्ट है, that is unsupervised machine learning, ठीक है, जिसमें no supervisor is known, no teacher is there, machine खुद ब खुद सीखती है based on the patterns inside the data. जैसे क्लस्टरिंग हो गई, मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। मैंने टोकरी भरी भरी फ्रूट्स की और मैंने मशीन को बोला मुझे बताओ कि इसमें फ्रूट्स कौन कौन से हैं। वो कहती मैं ये तो नहीं बता सकती, लेकिन ऐसा कर देती हूँ तो जो एक जैसे हैं वो एक साइड पे कर दूँ, जो दूसरी टाइप के हैं वो दूसरी साइड पे, तीसरी टाइप के तीसरी टाइप के, यानी कि आम, केला और सेब उसने सेपरेट कर दिए। This is called clustering. Machine को कुछ नहीं पता क्या करना है, लेकिन उसको ये पता लग गया कि डेटा किस किस्म का है, उसने एक जैसे ग्रुप्स बना के साइड पे कर दिया data. And this is the technique जिसकी बेस पे पैटर्न्स फाइंड करके आपके पास गूगल का सर्च इंजन काम करता है। गूगल के अंदर अगर मशीन एल्गोरिथम को देखा जाए, ऑफकोर्स Unsupervised Learning बहुत ज़्यादा है। मैं आपको मिसाल देता हूँ, आप शाहरुख खान लिखते हैं, क्रिकेट की कोई न्यूज़ आएगी आपके सामने? किसकी आती है? हॉलीवुड, बॉलीवुड। अगर एक्टर का नाम लिखेंगे, ऑफकोर्स बॉलीवुड का है तो बॉलीवुड की आ जाएगी, उसकी जो डिफरेंट किस्म की, हो सकता है मन्नत लिखा आ जाए जो उसका घर है, इस तरह की चीज़ें आ जाती हैं। आप टॉम क्रूज़ लिखते हैं, ऑफकोर्स एक्टिंग की दुनिया में मिशन इम्पॉसिबल उसकी एक बहुत मशहूर मूवी है, वो आ जाएगी। फिर आप लिखते हैं बिल गेट्स, तो एक्टिंग वाली कोई भी चीज़ आपके सामने नहीं आनी, क्योंकि they have made clusters based on the searches जो लोगों ने परफॉर्म किए हैं और लोगों के प्रोफेशन की बेस पे, ठीक है। तो क्या आएगा? ऑफकोर्स माइक्रोसॉफ्ट के बारे में इंफॉर्मेशन आएगी, न्यूज़ आएगी AI की, रिसेंटली ओपन AI के साथ उसने जो कोलैब किया वो आएगा। और रिसेंटली सत्या नडेला ने माइक्रोसॉफ्ट का एक इवेंट हुआ है, तकरीबन एक से दो दिन पहले हुआ है, अगर आप उस पर जाके देखें they have launched different things online, जिसमें AI एजेंट्स भी हैं जो उन्होंने लॉन्च कर दिए हैं। भाई लोग अभी पढ़ रहे हैं कि कैसे करने हैं। So Microsoft is a step ahead. और उन्होंने एक और डिवाइस लॉन्च करने वाले हैं, वो this is that's called office three नहीं थ्री सिक्सटी फाइव लिंक। सो ये सारी न्यूज़ आपके सामने आ जाएंगी। फिर आप वहाँ पे लिखते हैं किसी पॉलिटिशियन का नाम पाकिस्तान से, तो क्या होगा?
समझ रहे हैं ना बात को? फिर पॉलिटिक्स की न्यूज़ आ जाएगी, ए आर वाई चल पड़ेगा, जियो चल पड़ेगा, बाकी चीज़ें चल पड़ेंगी, ठीक है। और ऑफ कोर्स अगर आप किसी एक स्पेसिफिक पॉलिटिशियन का नाम लिखते हैं तो हो सकता है वो भी ना चलें, क्योंकि उन्होंने बैन लगाया हुआ है। सो दुनिया में चलते हैं, आप लिखते हैं ट्रंप का नाम, क्या होना है, फ़ौरन से न्यूज़ आ जानी यूएस इलेक्शन की गूगल पे, और रैंकिंग में टॉप पे पेज वही आएंगे जो इस न्यूज़ को पब्लिश कर रहे हैं। ऐसे ही होता है, ठीक है। फिर आप लिखते हैं कुछ एडवांस लेवल पे, से फॉर एग्जांपल आप लिख देते हैं data science in urdu, तो आपके पास गिने चुने दो तीन लोग आने और अल्हम्दुलिल्लाह ऊपर मेरा नाम भी होगा। तो अगर आप देखेंगे ना गूगल पे data science in urdu, तो सबसे पहले शायद मेरी ही तस्वीर वहाँ पे आए, क्योंकि I was I am one of the pioneers in Pakistan जिसने data science को urdu में पढ़ाना स्टार्ट किया। फिर बात करते हैं data science in Hindi, तो पाँच पाँच छठा नाम फिर मेरा ही आ जाता है। आप सिंपली python ka chilla लिखेंगे ना, गूगल ने क्लस्टर बना के सिर्फ मुझे ही वहाँ पे दिखाना है आपको पहले पंद्रह बीस रिजल्ट्स में। So that is a keyword जो असाइन हो गया मुझे, ठीक है। इसी तरीके से जब शाहरुख खान लिखा जाता है तो वो आएगा, इसी तरीके से ट्रंप लिखेंगे वो आएगा, इलॉन मस्क लिखेंगे वो आएगा, पाकिस्तानी किसी पॉलिटिशियन का नाम लिखेंगे वो आएगा। मैं नाम इस वजह से नहीं ले रहा, लोग मुझे भी क्लस्टर कर देते हैं कि ये पार्टी का बंदा है, ये पा-, मैं किसी पार्टी का नहीं हूँ भाई, मैं बस अपनी पार्टी का बंदा हूँ। So this is how we can go through different kind of algorithm. This is called clustering, and clustering is very important for any machine learning algorithm. फिर आता है जी Semi-Supervised. Unsupervised की समझ आ गई कि खुद ब खुद मशीन सेग्रीगेट कर दे। Semi-Supervised क्या है? Mixture of one and two. कुछ डेटा आप बता दें, कुछ डेटा आप छुपा लें, तो वो मशीन खुद से भी सीखे और आप भी सिखाएं उसे। और ये बहुत कम यूज़ होती है Semi-Supervised, या तो डेटा होता है या नहीं होता। तो अगर डेटा नहीं है ना, तो आप उस डेटा को पहले प्रिडिक्ट करके फिर Supervised ही बना लेते हैं। So I will I will show you how you do that. So इन दोनों का जो uh, संगम है ना, ये बंधन तो प्यार का बंधन है, यहाँ पे इन दोनों का ये संगम तो Machine Learning का संगम है, ये दोनों इकट्ठा चलेगा। And you will see a change when you shift from supervised to unsupervised learning. Semi supervise में दोनों यूज होंगे and I will show you that one as well. फिर चलते हैं Reinforcement Learning. ये गेमिंग इंडस्ट्री में यूज़ होती है, ये रोबोटिक्स में यूज़ होती है। This is the thing जो हिट एंड ट्रायल मेथड पे चलती है। जैसे मैंने आपको बताया, मशीन को डेटा दे के आपने ट्रेन कर दिया। जैसे मैं एक मिसाल देता हूँ, ईवी की ऑटोमेटिक कार पार्किंग, टेस्ला की कार पार्किंग ले लो, ठीक है। वो ऑटोमेटिकली आप उसमें कार पार्किंग के फंक्शन पे क्लिक करेंगे ना, वो ऑटोमेटिकली दो लाइनों के दरमियान आके पार्किंग कर देगी, या और भी गाड़ियाँ मौजूद हैं। तो वो कैसे उन्होंने इस चीज़ को अचीव किया? They have trained a model. फिर वो जब गलत चलता था ना मॉडल छोटे प्रोटोटाइप बेस पे, उसको नंबर कम देते थे, या आप वैसे कह लें कि उसको डांटते थे, ऐसे ही नहीं की थी पार्क। तो वो नेक्स्ट ट्राई करता था, एंड जो पुरानी ट्राई है उसे भूल के, यानी कि वो उसको ऐसा रखता था कि अब मैंने ऐसे पार्क नहीं करनी।
जो रोबोट था। फिर नेक्स्ट टाइम में वो नई नया तरीका ट्राई करता था, फिर नया, फिर नया, फिर नया। तो हिट एंड ट्रायल मेथड की बेस पे those machines learn how to park, ठीक है, that is called reinforcement learning. और गेमिंग के अंदर भी यही चलता है, इसमें फिजिकल इंजन्स होते हैं, there are many things going on over here. So you learn from your mistake. मिसाल दूँ एक और, चैट जीपीटी के ऊपर आप थम्स अप या थम्स डाउन देते हैं ना जब रिस्पॉन्स आता है, दैट इज़ Reinforcement Learning. अगर आप एक थम्स डाउन देंगे ना, वो कभी भी वो रिस्पॉन्स सेम क्वेश्चन पे नहीं देगा, समझ आई? And they have integrated this model. Then reward and punishment rule होता है। ऑफ कोर्स जब आप थम्स अप देते हैं, this is a kind of plus one point for them, for machines, और वो कहती हैं कि ये मेरा ज़बरदस्त था, चलो इसको दें। एंड मेरा अक्सर औकात ये प्लान होता है कि जब भी कोई चीज़ मैं सर्च करूँ ना, so I look into the machine learning algorithm, और अगर वो अच्छा मुझे आंसर दे मैं उसे थम्स अप भी देता हूँ और फिर बाद में उसको बताता हूँ कि ये कोड मेरा फाइनली ठीक चल गया, थम्स अप, ठीक है, इवन अपनी तरफ से एडिशन करके। उसका क्या है कि चलो जो बेचारे मेरे बाद इस कोड पे खपेंगे उनको तो चैट जीपीटी से ही आंसर देना। So this is kind of contribution that you can do. This is called data annotation या Machine Learning एनोटेशन या कोड एनोटेशन एज वेल। सो आप बेसिकली मॉडल को खुद से ट्रेन भी कर रहे हैं। फिर आपकी फेसबुक की प्रोफाइल पे आप तस्वीर लगाते हैं, लाइक्स आते हैं, हार्ट आते हैं, बीच में एक आधे हा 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 के रिएक्शन भी आता है, ऐसा ही है, या डिफरेंट अदर वेबसाइट्स के ऊपर भी। सो वो बेसिकली आपकी तस्वीर को, आपके एल्गोरिथम को ट्रेन कर रहे होते हैं और वो बता रहे होते हैं कि आपको कितने और लोगों को दिखाना है। मिसाल देता हूँ, मेरी अक्सर रील्स जो हैं वो वायरल हो जाती है, अक्सर 200 व्यूज़ भी नहीं आते, अक्सर वीडियो पे 10 बंदे के बाद कोई देखता नहीं है। सो वाई इट हैपन्स, क्योंकि जो सुन रहे होते हैं ना 10, वो रिएक्ट ही कोई नहीं देते। सो, जितने भी एल्गोरिथम हैं वो हिट एंड ट्रायल की बेस पे चल रहे होते हैं। जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करता हूँ वो पहले कुछ लोगों को दिखाते हैं मेरे सब्सक्राइबर्स में से, अगर वो लाइक कर दें, नीचे कमेंट कर दें या उसको पूरा सुने, उसकी बेस पे वो और लोगों को जाती है, फिर वो आगे वायरलिटी की तरफ जाती है। So this is like hit and trial and this is how the the things work. ऐसा नहीं है मैंने आज वीडियो लगाई है ऑटोमेटिकली वो वैसे ब्लास्ट कर जाए, लो जी आ, आ, दो मिलियन व्यूज़ आ गए, ऐसा नहीं होगा अनटिल अनलेस मेरे नाम के आगे भाई लगता हो या डकी भाई हो। तो these kind of things happen in Pakistan. Anyhow, the thing is this is called reinforcement learning and prediction based on reward and punishment इसके अंदर होती है and depends on the feedback. Feedback की बेस पे सारा कुछ चलता है। अब जितनी बड़ी कंपनीज हैं वो सारी की सारी Machine Learning के types को यूज़ कर रहे हैं, एक नहीं है, उनके हर सिस्टम के अंदर कुछ ना कुछ नया है, ठीक है। सो वो आप कहाँ से पता कर सकते हैं, उनकी डॉक्यूमेंटेशन के through. So this is how you work. अब इनकी एग्जाम्पल्स हम देखते हैं और एग्जाम्पल्स के ऊपर हम काम करते हैं, या हम ऐसा करते हैं, चलें यहाँ पे एक छोटा सा आ, आ, हम असाइनमेंट रख लेते हैं। आपने अब क्या करना है, आपने supervised, unsupervised, semi supervised and reinforcement learning, इनकी एग्जाम्पल्स प्लस इनके अंदर कौन कौन से एल्गोरिथम्स आते हैं वो सर्च करने। ठीक हो गया।
इन चारों के अंदर जो एल्गोरिथम्स आते हैं आपने वो सर्च करने हैं, और वो सर्च करने हैं अगले लेक्चर से पहले। ठीक हो गया, थोड़ा इंटरेक्टिव होके हम चलेंगे, देन यू विल अंडरस्टैंड कि किस तरीके से हमारा काम जो है वो चलता है। सो, अगर आप जैसे इसे सर्च कर लें, डिस्कॉर्ड का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दिया होता है, आपके पास भी है, तो वहाँ पे उसकी एक अच्छी सी डायग्रामेटिकली रिप्रेजेंटेशन बना के पेस्ट करें और उसको अपने सोशल मीडिया के हैंडल्स पे भी शेयर करें। That would be helping to you as well. ठीक हो गया जी, यहाँ तक क्लियर है? ओके।